हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online SHIKSHA POINT पर। आज हम लोग अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के ऊपर बात करेंगे, जो कि किसी भी एग्ज़ाम में जिसमें हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनमें ये अनेक शब्दों के लिए एक शब्द वाले जो प्रश्न हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। चलिए आज उन्हीं को देखेंगे। पहला शब्द है जो बदला ना जा सके, उसे क्या कहा जाता है? उसे अपरिवर्तनीय कहा जाता है। जो बदला ना जा सके उसके लिए एक शब्द होगा अपरिवर्तनीय। अगले शब्द की बात करेंगे, जिसके सिर पर बाल ना हो उसे क्या कहा जाता है? गंजा कहा जाता है। जिसके सिर पर बाल ना हो उसके लिए एक शब्द गंजा होता है। अगला है आकाश को चूमने वाला, इसके लिए एक शब्द गगनचुंबी हो जाएगा। अगला शब्द है सरलता से प्राप्त होने वाला, जो चीज़ सरलता से प्राप्त होती है उसके लिए सुलभ होता है एक शब्द। अगले शब्द की अगर बात करें तो जो आँखों से परे हो या जो आँखों से परे है उसके लिए एक शब्द की बात करें तो परोक्ष होता है। जानने की इच्छा रखने वाला, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा जिज्ञासु। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु एक शब्द होगा। अगले शब्द की अगर बात करें तो जिसके आने की कोई तिथि ना हो उसे अतिथि कहा जाता है। जिसके आने की कोई तिथि ना हो उसके लिए एक शब्द अतिथि होगा। अगले शब्द की अगर बात करेंगे तो जिसका उत्तर ना दिया गया हो उसे कहा जाता है अनुत्तरित, उसके लिए एक शब्द अनुत्तरित होता है। अगले शब्द की अगर बात करें, कही हुई बात को बार-बार कहना, कही हुई बात को बार-बार कहना, इसके लिए एक शब्द की अगर बात करें तो पुनरुक्ति होता है, पुनरुक्ति। अगला शब्द, जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो उसके लिए एक शब्द की अगर बात करेंगे तो अजात शत्रु होता है। जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो उसके लिए एक शब्द अजात शत्रु।
अगला शब्द है जिसे शब्दों में नहीं कहा जा सकता। जिसे शब्दों में नहीं कहा जा सकता उसके लिए एक शब्द की अगर बात करें, अकथनीय। जिसे शब्दों में नहीं कहा जा सकता अकथनीय हो जाएगा, इसके लिए एक शब्द। अगला शब्द है जो कुछ नहीं जानता है उसके लिए एक शब्द अज्ञ होता है। जो कुछ नहीं जानता उसके लिए एक शब्द अज्ञ होता है। अगला शब्द है जो सब कुछ जानता हो। जो सब कुछ जानता हो उसके लिए एक शब्द सर्वज्ञ होता है। ये सर्वज्ञ होता है। अगला शब्द जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो उसे अवैध कहा जाता है। जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो उसके लिए एक शब्द का प्रयोग अवैध किया जाता है। जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो उसके लिए एक शब्द अवैध होता है। अगले शब्द की बात करेंगे, जिस पर अनुग्रह किया गया हो उसे अनुग्रहित कहते हैं। अगले शब्द की बात करें, जिसे बाहरी जगत का ज्ञान न हो उसे कूपमंडूक कहते हैं। जिसे बाहरी जगत का ज्ञान न हो उसे कूपमंडूक कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, जिसकी तुलना ना की जा सके उसके लिए एक शब्द की बात करें तो अतुलनीय होता है। अगला, जो मोक्ष का इच्छुक हो उसके लिए एक शब्द मुमुक्ष होता है। अगला, जो बाएं हाथ से कार्य करता हो, जो बाएं हाथ से कार्य करता हो उसके लिए एक शब्द सव्यसाची होता है। जो बाएं हाथ से कार्य करता हो उसके लिए एक शब्द सव्यसाची होता है। ये लास्ट शब्द है, रजोगुण वाला उसे राजसिक कहा जाता है। रजोगुण वाला के लिए एक शब्द राजसिक होता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो इसे लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।